गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो आशा करता हूँ आज आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और आज आप लोगों के लिए मैं लाया हूँ महाराष्ट्र यानी मुंबई हाई कोर्ट के एक ऐसे Judgement, ऐसे फेमस फैसले, ऐसे फैसले के बारे में बताऊंगा जिसने अभी भी जो महिलाओं के जो राइट्स होते हैं, जो उनके फंडामेंटल राइट होते हैं, या उनको एक बहुत बड़ा सम्मान उस फैसले से प्रदान किया, उनको दिया है, तो उसके बारे में बताते हैं। कहानी ये है कि होता क्या है, जो महिला होती है जो उसके क्या होता है, काफ़ी मतलब जो pregnant होती है और उसके पेट में काफ़ी समय से बच्चा रह रहा होता है, तकरीबन लास्ट स्टेज आ जाती है। और जहाँ सोनोग्राफी टेस्ट करवाने के बाद पता चलता है कि महिला के पेट में जो भ्रूण है उसमें बड़ी सारी कमियां हैं। अगर वो बच्चा पैदा होता है पैदा होता है तो उसमें क्या होगा कि बहुत सारे विकार के साथ में, शारीरिक या मानसिक विकार के साथ में वो पैदा होगा। और यहाँ तक कि फिर वो क्या करती है, उस जो फाइनली महिला होती है उस बच्चे को abortion करवाने का निर्णय लेती है और फिर वो हाई कोर्ट जाती है, मुंबई हाई कोर्ट में। और वहाँ पे जाने के बाद में आ, हाई कोर्ट सुनती है आ, दोनों, मतलब उस महिला याच याचिकाकर्ता की भी बात सुनती है और जो मेडिकल बोर्ड टीम होती है उनकी भी बातें सुनती है। तो मेडिकल बोर्ड टीम का कहना होता है कि देखिए जो ये गर्भावस्था है इसका लास्ट स्टेज आ गया है, बहुत ज़्यादा देरी हो चुका है, तो गर्भपात करवाना ठीक नहीं होगा। तो कोर्ट दोनों को सुनने के बाद में और इस पर ये डिसीजन लेती है, महिला के पक्ष में सुनाती है कि देखिए ऐसा अगर ये बच्चा पैदा होता है तो शारीरिक और मानसिक रूप से विकृत पैदा होगा, विकार के साथ में पैदा होगा, तो ना कि बच्चे के ऊपर इसका मतलब फ्यूचर पर गलत प्रभाव पड़ेगा, बल्कि जो माँ है उसके भी बच्चे पर, मतलब उसके भी फ्यूचर पर, उसके भी भविष्य में मतलब इसका गलत प्रभाव पड़ सकता है। और फाइनली जो बॉम्बे हाई कोर्ट महिला के पक्ष में फैसला सुनाती है और उस महिला को गर्भपात करवाने का आदेश देती है और स्वतंत्रता देती है। तो कहने का मतलब यह है कहीं ना कहीं से देखिए जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है ये चीज़ है कि देखिए महिला को पूरा राइट्स है कि गर्भ को रखना है कि नहीं रखना है, पूरा राइट्स है। फिर मेडिकल बोर्ड क्या चीज़ है, वो अपनी केवल राय दे सकते हैं, बाकी जो फाइनल डिसीजन होता है। और ये बहुत ही दिल को छूने वाला फैसला था भाई। मैं तो जो बॉम्बे हाई कोर्ट के जस्टिस ने जिन्होंने ये फैसला सुनाया, मैं उनको तहे दिल से धन्यवाद कहूँगा। और आप लोग, मैं कोशिश करूँगा आप लोग भी कोशिश कीजिए कि ये वीडियो कई लोगों तक तक पहुँचे। कई ऐसी महिलाएं हैं जिनको अभी भी मशीन, बच्चे पैदा करने की मशीन समझा जाता है, ठीक है, कैसी भी स्थिति हो, कैसी भी परिस्थिति हो, उनका बच्चा पैदा करना है तो करना है। तो ख़ास तौर पर मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, आप लाइक मत कीजिए आपको, ठीक है, बट ये शेयर ज़रूर करना ताकि ये इन्फॉर्मेशन कई लोगों तक पहुँच सके। जय हिंद।